दोस्तों नमस्कार। लॉकडाउन में आज आप मिस कर रहे होंगे सबसे ज़्यादा तो वो है बाज़ार के पोहे। और बाज़ार के पोहे जब तक ना खाएं तो इंदौरियों का दिल नहीं भराता। तो आज हम कोशिश कर रहे हैं कि जो गोराकुंड पे गुरु के पोहे जो मिलते हैं खड़े मसाले वाले, उन्हें हम बना के की कोशिश कर रहे हैं और आपको बताएंगे कि आप घर पे कैसे बना सकते हैं। तो ये हमने पोहे गला कर रख लिए करीब 20 मिनट। मोटा वाला पोहा आप लें अगर हो सके तो, और 20 मिनट तक इन्हें गला लें। गलाने में कुछ नहीं करना है, पानी भर के ढोल देना है। हाँ बिल्कुल ढोल देना है। और इन्हें कतिपय भी बहुत ज़्यादा पानी के अंदर रख कर ऐसे मसलना नहीं है। आप इन्हें कभी भी मसलिए मत और इन्हें गलाकर 20 से 25 मिनट छोड़ दीजिए। 2-3 पानी में इन्हें निकाल लीजिए बस। इसके साथ में हम कुछ तैयारी कर रहे हैं, हम प्याज काट लेंगे, ठीक है, एकदम बारीक कटे हुए प्याज जो कि हम अभी बघार में डालेंगे। वैसे गुरु के पोहे में बारीक कटा हुआ प्याज नहीं होता है, पर हम यहाँ पर घर के लिए थोड़ा सा कटे हुए बारीक प्याज मुझे पसंद है तो हम बघार में डालेंगे। कुछ लोग इसे कांदा पोहा, महाराष्ट्रियन डिश में से कांदा पोहा भी कहा जाता है, नासिक पुणे उस तरफ आप अगर आप जाएंगे तो इसे कांदा पोहा भी कहा जाता है, बट हम इंदौरी पोहे ही बना रहे हैं, बट थोड़ा सा प्याज के साथ।
जो गुरु के पोहे की खास बात है वो है खड़े मसाले। तो जो मैंने रिकॉग्नाइज़ किया उसके अनुसार हमें चार से पाँच लौंग और चार से पाँच काली मिर्च, जिनको बहुत हल्का सा कूट लेना है हमें, खड़ी काली मिर्ची और खड़ी लौंग को, साथ में दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ, और उसके बाद राई और थोड़ी सी आप चाहें तो हींग ले सकते हैं। और यहाँ पर हम ले रहे, लेने जा रहे हैं थोड़ा सा तेज़पान, एक या दो पत्ते, जिसे हम बे लीफ भी कहते हैं, और उसके साथ में करीब एक से दो इंच का एक दालचीनी का टुकड़ा ले लेते हैं। दोस्तों ये जो तेज़ पत्ता होता है ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है पोहे में, तो इसका भी अपना एक मज़ा है। तो आइए हम अब गैस चालू कर लेते हैं और इसमें करीब दो से तीन चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल थोड़ा कम ही लें हेल्थ के अनुसार, अगर आपको तेल बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं, पर मैं यहाँ थोड़ा कम तेल में काम चला रहा हूँ। और जब तक तेल गर्म हो रहा है मैं आपको कुछ खास बात बता दूँ कि जो पोहा, इंदौरी पोहा खासकर हम बनाते हैं, उसमें कतिपय जीरा नहीं डालते, हम सिर्फ राई का यूज़ करेंगे और लाल मिर्च का उपयोग भी बिल्कुल नहीं करना है। दोस्तों साथ ही हम यहाँ पर ले लेंगे खड़ा धनिया। खड़ा धनिया का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये हमारा तेल आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे राई। राई के बीज डाल दीजिए आप यहाँ पर। राई जैसे ही फूटने लगेगी उसके ठीक बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा खड़ा धनिया डाल देंगे। इसके बाद यदि आपके पास कड़ी पत्ता अगर है तो कड़ी पत्ता थोड़ा सा डाल दें। मैं इसको स्किप कर रहा हूँ क्योंकि अभी नहीं है। इसके साथ मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ तेज पत्ता और साथ ही में दालचीनी, दोनों को डालकर और हम थोड़ा सा और कड़छी को चलाएंगे, थोड़ा सा पलटा घुमाएंगे।
अब यहाँ पर डाल दीजिए कटी हुई बारीक हरी मिर्च। अच्छे से चलाएं और थोड़ी सी मिर्च सिक जाए, इसके बाद लौंग और काली मिर्च के जो कुटा हुआ मसाला हमने लिया है वो डाल दें और फिर से कढ़ाई को चलाएं। इसके बाद अब इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज जो बारीक कटे हुए वो डाल दें और इसे फिर से चलाना शुरू कर दें। मुझे उम्मीद है कि लॉकडाउन में आप सभी लोग बाज़ार के पोहे बहुत मिस कर रहे होंगे। और अब हमारे जो प्याज है वो ब्राउन होने लगे हैं। तब हम आधी चम्मच के आसपास इसमें हल्दी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक कितना डालना ये आपके स्वाद पे डिपेंड करता है भैया। हाँ, नमक डालने के बाद इसे फिर से चलाएं और प्याज को थोड़ा सा और पकने दें। तो दोस्तों ये बघार हमारा रेडी हो गया है और अब हम इसमें डालेंगे पोहे। हमारे जो गले हुए पोहे हैं बिल्कुल खिलखिलाते हुए, उन सबको हम धीरे धीरे डाल देंगे। ध्यान रहे कोई भी पोहा टूटे नहीं भैया, हाँ अच्छे से, ठीक है। तो ये आपने सारे पोहे डाल दिए और अब इसे धीमे धीमे हिलाएंगे। पोहे की ये स्टेप बहुत ख़ास है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कैसे पोहे को चलाना है, मतलब कि आपका पलटा सिर्फ पोहे को पलटना चाहिए। आप ऐसे ना चलाएं कि पोहा जो है आपका टूट जाए, चूरा चूरा हो जाए। अक्सर मैंने देखा है जो साउथ में या यूँ कहूँ कि जो मालवा के बाहर के लोग हैं वो पोहे बनाते समय उस कड़छी को बहुत ज़ोरों से घुमा देते हैं, तो उस समय क्या होता है कि पोहा पूरा टूट जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं पोहे को सिर्फ अंदर से बाहर की तरफ, ऊपर से नीचे की तरफ पलट रहा हूँ ताकि पोहे एकदम टूटे नहीं। सिर्फ ऐसे आप पलटते रहें। इस तरीके से हम दो से तीन मिनट पोहे को घुमाएंगे। हल्दी का रंग आपको बहुत कम दिख रहा होगा, पर अभी धीरे-धीरे ये पकड़ने लगेगा, आ जाएगा। बहुत ज़्यादा हल्दी मुझे कम पसंद है, मैं बहुत लाइट हल्दी ही पसंद करता हूँ। और इंदौरी पोहे की सबसे ख़ास बात वो है चीनी, शक्कर, शुगर। तो अब आपको चीनी शक्कर को डालने का एक समय आ चुका है। अब दो बड़े चम्मच भरकर हम चीनी डाल देंगे इसमें। तो अब शक्कर डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट ऐसे ही पकाएंगे और हल्का हल्का सा उलट पलट करते रहेंगे। उल्टा पुल्टा करके इन्हें दो से तीन मिनट पकाएं और आपके गर्मा गर्म पोहे बिल्कुल तैयार हैं। ये हमारे पोहे बनकर तैयार हो गए हैं। कलर भी बहुत अच्छा आया है। इसमें हमने बारीक कटा हुआ धनिया भी ऐड कर दिया है और लौंग काली मिर्ची की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो तैयार है हमारे पोहे एकदम गर्मा गर्म।
तो हमारे पोहे हमने एक प्लेट में थोड़े से ले लिए। इसके ऊपर बारीक कटे हुए प्याज, थोड़ी सी बारीक सेव, थोड़ा सा मोटी सेव जो कि रतलामी सेव, थोड़ी सी तीखी बूंदी, ये सभी डालेंगे। अगर आपके पास नींबू है तो इसमें फ्रेश नींबू निचोड़िए, नींबू नहीं है तो आप कुछ नींबू का रस है या टाटरी है तो थोड़ी सी टाटरी बहुत कम डाल सकते हैं, और साथ में थोड़ा सा जीरावन। फिर देखिए इसका मज़ा चार गुना, छः गुना, आठ गुना हो जाएगा भैया। तो भैया पसंद आए कि नहीं आए हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, तो अगली रेसिपी आपको जल्द से जल्द मिल पाएगी।